Namskar dosto, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप अपने फ़ोटो में कपड़े के कलर को कैसे चेंज करते हैं। दोस्तों वो भी बहुत ही आसान तरीके से। दोस्तों आपको कुछ भी ज़्यादा उसके अंदर मगजमारी करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल ट्रिक से आपके फ़ोटो में जो भी कपड़े रहेंगे उसके कलर को आप चेंज कर सकते हो। दोस्तों हमें ज़रूरत तो बहुत होती है, कोई हमारा फ़ोटो अगर अच्छा रहे तो हम चाहते हैं कि काश इस कपड़े को हम जो है कलर इसका चेंज कर पाते फ़ोटो में। तो इसके लिए दोस्तों आपको अगर किसी भी फ़ोटो के कपड़े का Colour change करना है तो इस वीडियो को पूरा देखिए। तो दोस्तों मेरा नाम अरविंद यादव है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं New gyan samrat. तो चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस रेड बटन पर क्लिक करके इसे यहाँ से सब्सक्राइब कर लीजिए और इस नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिए। इससे होगा ये दोस्तों, जितनी वीडियो मैं बनाऊंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और ये बिल्कुल फ्री है दोस्तों।
दोस्तों सबसे पहले आपको जाना है प्ले स्टोर में, ठीक है। प्ले स्टोर में दोस्तों आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है। वैसे तो दोस्तों ये एप्लीकेशन सबके पास होती है, अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे डाउनलोड कर लीजिए। इसका नाम है दोस्तों PicsArt, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे टाइप करता हूँ PicsArt. तो दोस्तों यहाँ पे आप टाइप करोगे तो ये देखिए कुछ इस तरह से एप्लीकेशन है, इसका कुछ इस तरह से आइकॉन है, ठीक है। तो दोस्तों मैंने ऑलरेडी इसको इंस्टॉल कर चुका हूँ, इसलिए मुझे यहाँ पे ओपन बता रहा है। तो ठीक है, मैं यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। इसको ओपन करने के बाद इस पर प्लस पे क्लिक कीजिए आप, ठीक है। प्लस पे जब आप क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे आपको ऑप्शन दे देंगे। तो हम इसको एडिट पे क्लिक करेंगे। एडिट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको जो भी फ़ोटो चाहिए रहेगी, जिसके कपड़े आपको चेंज करने हैं, उस फ़ोटो पे आप क्लिक कीजिए, ठीक है। तो मान लीजिए दोस्तों मुझे ये फ़ोटो के कलर को चेंज करना है, ठीक है। तो दोस्तों इस समय देखिए इस तरह से इसके कपड़े का कलर है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों ये टूल्स जो लिखा हुआ है इस पर क्लिक कीजिए आप। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए दिया हुआ एडजस्ट, यहाँ पर देखिए ध्यान से इस पर आप क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर देखिए नीचे कुछ आपके ऑप्शन नज़र आ जाएंगे। तो दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक कीजिए एच यू ई पे, हाँ इस पर क्लिक कीजिए फोर्थ नंबर पे। उसके बाद देखिए दोस्तों ये जो लाइन है यहाँ से हम एडजस्ट कर सकते हैं कपड़े के कलर को, ठीक है। देखिए यहाँ पर मैंने ऐसे क्लिक किया, देखिए दोस्तों कपड़े का कलर ऑटोमेटिकली चेंज होते जा रहा है। देखिए जैसा आपको चाहिए दोस्तों आप वैसा कलर आप सेट कर सकते हो। ये देखिए दोस्तों, ठीक है। इतना यहाँ ले लेंगे आप फुल तो इस तरह से हो जाएगा। फिर आप इसको सीधा इस साइड लेंगे तो फिर आपको इस साइड से ग्रीन वगैरह होते जाएंगे। देखिए अभी येलो हो गया, फिर ऑरेंज जैसा, फिर ये, ठीक है दोस्तों। देख लीजिए जैसा आप चाहो दोस्तों वैसा कलर आप कर सकते हो, ठीक है। अब दोस्तों मान लीजिए आपने कपड़े का तो Colour change किया, लेकिन दोस्तों ये कलर जो है आपके बैकग्राउंड में भी और आपके चेहरे पे भी थोड़ा बहुत इफेक्ट दे देता है, ठीक है। आपको अगर वो इफेक्ट दूर करना है दोस्तों तो यहाँ पर देखिए दिया हुआ रबर का आइकॉन यानी मिटाने का, ठीक है। यहाँ पर देखिए ऊपर, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों नीचे देखिए दो पॉइंट दिया हुआ है, ब्रश का और रबर यानी मिटाने का, ठीक है। तो अगर हमें इस मिटाने पर क्लिक करके रखेंगे तो देखिए दोस्तों जहाँ तक आपको ऐसा चाहिए वहाँ वहाँ पर आपको फेस पे टच कीजिए, आप उतना दूर आपका देखिए क्लियर होते जाएगा, ठीक है। ये देखिए बैकग्राउंड का भी आप चाहे तो ऐसे हटा सकते हैं। अगर आपको बैकग्राउंड में कोई कलर नहीं चाहिए तो आप इसको यहाँ से हटा सकते हैं।
ठीक है। अगर दोस्तों आपको गलती से अगर मान लीजिए कुछ इस तरह से मिस्टेक भी हो जाती है, अगर कलर में डिफरेंट हो जाता है, अगर आप मिटा रहे हैं आपके हाथ से, तो दोस्तों फिर आप यहाँ पर देखिए ब्रश के आइकॉन पे क्लिक कीजिए और दोस्तों फिर जहाँ से गलती हुई रहती है वहाँ के कलर चले गए रहते हैं, आप उसको वापस ऐसे कर दीजिए, ठीक है। तो ये देखिए वापस वैसे हो गए, ठीक है दोस्तों। इसे आप फिर से एडजस्ट कर सकते हो अगर गलती से आपको मिट गया रहेगा कलर तो, ठीक है दोस्तों। इस तरह से आप यूज़ करके, और दोस्तों इसका मैं एक बता देता हूँ, आप इस पर डबल क्लिक करेंगे तो इसको एडजस्ट, आपका जो ब्रश का है दोस्तों आप एडजस्ट कर सकते हो कि कितना आपको मिटाना है, कितना आप हाथ टच करेंगे तो उतना मिटेगा, ठीक है। छोटा भी कर दीजिए, बड़ा भी कर सकते हो। इस तरह से दोस्तों आप इस टूल्स को यूज़ कर सकते हो, बहुत ही अच्छा है दोस्तों। आप यूज़ करके देखिए दोस्तों, आप किसी भी फ़ोटो के कपड़े को Colour change कर सकते हो। लेकिन दोस्तों ब्लैक वगैरह जो कलर थे दोस्तों बहुत कम ही चेंज हो पाते हैं, लेकिन दो अदर, अदर कलर रहते हैं दोस्तों वो अच्छे से चेंज हो जाते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप सब एडजस्ट कर सकते हो जैसा आपको जो चाहिए रहेगा, ठीक है दोस्तों। इसके बाद दोस्तों अगर सब आपका फाइनल हो जाए, आपका फ़ोटो अच्छे से बन बन गई रहे, आप अच्छे से बना लीजिए दोस्तों। मैंने सिर्फ आपको दिखाने के लिए बताया था कि कैसे आप चेंज चेंज करोगे, ठीक है। आप अपने हिसाब से और एडजस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये सब होने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए सही का आइकॉन बना हुआ है, मार्क बना हुआ है यहाँ पर, तो इस पर आप क्लिक कीजिए, ठीक है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर फिर से एरो का देखिए आइकॉन बना हुआ है, तो इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर दे रहा है सेव, तो आप जब क्लिक करेंगे सेव पे तो आपको फिर एक सेव कर दीजिए, तो ये ऑटोमेटिकली आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी फ़ोटो, ठीक है। तो हम बैक आते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं आप लोग, पहली पिक्चर कुछ इस तरह से थी और हमने जो बनाई है कुछ इस तरह से। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपके जो कपड़े का कलर था फ़ोटो में वो पूरी तरह से चेंज हो चुका है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी रहेगी। अगर दोस्तों अच्छी लगी रहे मेरी वीडियो को तो जितना हो सके उतना लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो। और दोस्तों अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया रहेगा तो फिर कल हम मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो।